omshanti. छः मार्च के वरदान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा चाहते हैं इस वरदान में कि हम आत्माओं को, प्यासी आत्माओं को, जिनको ज्ञान विवेक की कमी के कारण दुख, परेशानियां, अशांति हो रही है, उनको हम चैरिटी करें। तो चैरिटी किस प्रकार की आज हम समझेंगे। परमात्मा कहते हैं ज्ञान अमृत से प्यासी आत्माओं को प्यास बुझाकर तृप्त करने वाली। किससे? ज्ञान अमृत, पीने वाला अमृत नहीं। इंसान आज पीने वाले अमृत को अमृत मान लेता है, लेकिन अमृत ऐसा ज्ञान जो कि हमें अमर बना दे वाली महान पुण्य आत्मा भवा। किसी प्यासी, किसी प्यासे की प्यास बुझाना ये महान पुण्य है। हम मानते हैं कि किसी को आपने पानी दे दिया, कोई प्यासा आ रहा है, उसको महान पुण्य माना जाता है। लेकिन ये प्रथा कब से चलती आ रही है? इसको स्पिरिचुअल सेंस में लेंगे तो आप समझेंगे कि ये प्यास है, आत्मा की प्यास, सिर्फ मुख की प्यास नहीं है। जैसे पानी ना मिले तो प्यास से तड़फते हैं, ऐसे ज्ञान अमृत ना मिलने से आत्माएं दुख अशांति में तड़फती रहती हैं, क्योंकि उनको पता नहीं चलता कि हम क्या कर रहे हैं जिस कारण से हमें दुख हो रहा है, अशांति हो रही है। एंड ज़्यादातर लोग औरों को ब्लेम करते हैं, लेकिन हमारे कर्म ही ऐसे फूटे होते हैं कि हमें अपने कर्मों को कूटना पड़ता है, मतलब कि हमें फेस करना पड़ता है। तो परमात्मा हमें कहते हैं कि हाँ, औरों को वो विवेक दो, वो ज्ञान दो, ताकि वो ऐसे कर्म ना करें जिनसे उनके पाप बढ़ते जाए और उनका दुख भी बढ़ता जाए और शांति बढ़ती जाए। तो उनको वो ज्ञान अमृत दो। दुख अशांति से तड़पती रहती हैं तो उनको ज्ञान अमृत देकर प्यास बुझाने वाले बनो। जैसे भोजन खाने के लिए फुर्सत निकालते हो, परमात्मा हमें कह रहे हैं कि जैसे भोजन खाने के लिए हमें फुर्सत निकालते हैं कि भैया हमें ब्रेकफास्ट खाना है, लंच खाना है, डिनर खाना है, ऐसे यह पुण्य का कार्य करना भी आवश्यक है। सिर्फ खाया पिया कमाया बच्चे पैदा किए आगे बढ़ाया उनको और निकल गए, नहीं। परमात्मा कहते हैं इससे भी ऊंचे कर्तव्य हैं, सिर्फ वो मत करो, ऐसे ये पुण्य का कार्य करना भी आवश्यक है। इसलिए ये चांस लेना है, समय निकालना है, तब कहेंगे महान पुण्य आत्मा। समय निकालना क्या है? सेवा करने के लिए, और को परमात्मा के महान उच्चतम दिव्य ज्ञान देने के लिए। ये कैसे पॉसिबल है आप आके सीखें, क्योंकि ये ज्ञान जब हम देते हैं औरों को तो बहुत शांति मिलती है, खुद को सुकून मिलता है, खुशी मिलती है किसी का जीवन परिवर्तन होते देखते हुए। धन देने से एक दिन आप किसी को मदद कर पाएंगे, लेकिन इस ज्ञान देने से आप एक आत्मा को जीवन प्रदान कर देते हैं, उसको दिशा निर्देश, निर्देश दे सकते हैं, ताकि वो आत्मा परमात्मा से जुड़ करके अपने जीवन को सुधार सके। omshanti.